हे दोस्तों, Auto compare में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम कंपैरिजन लेके आए हैं टाटा पंच और Maruti Suzuki Swift के बीच में और compare करेंगे इन दोनों गाड़ियों की सारी डिटेल्स के बारे में और देखते हैं कौन सी गाड़ी आपके लेने के लिए होगी फ़ायदे के सौदा। सबसे पहले हम यहाँ पे प्राइसिंग के साथ शुरुआत करते हैं। टाटा पंच दोस्तों इस गाड़ी की एक्स शोरूम कीमत शुरू होती है five lakh sixty four thousand rupees से और टॉप वेरिएंट कीमत जाती है eight lakh ninety eight thousand rupees तक। वहीं मैं बात करता हूँ यहाँ पर Maruti Suzuki Swift की। दोस्तों इस गाड़ी की कीमत शुरू होती है five lakh ninety thousand rupees से और टॉप वेरिएंट कीमत जाती है eight lakh seventy seven thousand rupees तक। दोस्तों टाटा पंच के अंदर पेट्रोल में कुल मिला के सात मॉडल्स आते हैं और Maruti Suzuki Swift में दोस्तों पेट्रोल के अंदर कुल मिला के नौ वेरिएंट्स आते हैं। जहां पर दोस्तों आज की वीडियो में हम compare करने वाले हैं टाटा पंच के एडवेंचर मॉडल जिसकी कीमत है six lakh forty nine thousand rupees ex showroom और Maruti Suzuki Swift के वी एक्स आई मॉडल जिसकी कीमत है six lakh seventy four thousand rupees ex showroom, इन दोनों ही वेरिएंट्स के बीच में। और देखेंगे कौन सी गाड़ी लेने के लिए आपकी होगी ज़्यादा फ़ायदा के सौदा। तो चलिए मैं शुरू करूँगा इस वीडियो को। सबसे पहले दोस्तों मैं बात करूंगा यहाँ सेगमेंट्स की, और सेगमेंट्स की बात करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेक श्योर प्लीज़ यार आप सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों सबसे पहले सेगमेंट की बात करता हूँ। टाटा पंच दोस्तों ये जो गाड़ी है ये डिज़ाइन वैसे एक एसयूवी टाइप की गाड़ी है। जो Maruti Suzuki Swift है ये हैचबैक सेगमेंट की गाड़ी है। अभी आप अपने डिस्प्ले पे देख रहे हैं दोनों गाड़ियों की डायमेंशन, लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई। यहाँ पे अगर हम लंबाई की फैक्टर की बात करते हैं तो लंबाई के मामले में जो स्विफ्ट है ये पंच के मुकाबले 18 mm ज़्यादा लंबी है। चौड़ाई की अगर मैं बात करता हूँ तो चौड़ाई के मामले में जो टाटा पंच है ये स्विफ्ट के मुकाबले 7 mm ज़्यादा चौड़ी है। अगर हम हाइट वाइज बात करते हैं तो जो टाटा पंच है ये स्विफ्ट के मुकाबले 75 mm ज़्यादा ऊंची है। अगर आप मुझसे पूछें फ्रंट से देखने में किस गाड़ी का लुक ज़्यादा मुझे अग्रेसिव लगता है तो वो है टाटा पंच। ओवरऑल आपके हिसाब से क्या स्विफ्ट ज़्यादा बेहतर लुक दे रहा है या टाटा पंच, comment बॉक्स में ज़रूर बताएं। बूट स्पेस की बात करूँ तो, तो टाटा पंच में आपको 366 लीटर का बूट स्पेस आता है। वहीं जबकि जो हमारा सॉरी ये स्विफ्ट है इसके अंदर आपको 268 लीटर का बूट स्पेस आता है। मतलब बूट स्पेस के मामले में जो हमारा पंच है वो यहाँ पर 102 लीटर का एक्स्ट्रा बूट स्पेस दे रहा है। ग्राउंड क्लियरेंस बात करूँ तो टाटा पंच के अंदर 187 mm का ग्राउंड क्लियरेंस आता है और वहीं स्विफ्ट में 165 mm का ग्राउंड क्लियरेंस आता है। तो यहाँ पे मैं अगर ज़मीन से ऊंचाई की प्रैक्टिकलिटी की बात करूँ तो ज़्यादा प्रैक्टिकलिटी यहाँ दे रहा है टाटा पंच। व्हील बेस की अगर मैं बात करता हूँ तो टाटा पंच का व्हील बेस है 2445 mm और जो यहाँ पर जो स्विफ्ट है इसका व्हील बेस है 2450 mm। दोस्तों यहाँ पे अगर हम कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की बात करें तो दोस्तों टाटा पंच में आपको यहाँ पर 90 डिग्री का ओपनिंग डोर्स भी देखने को मिलता है, जो कि मैं ऐसे एज एक्स्ट्रा फीचर देख रहा हूँ। वहीं मैं स्विफ्ट की बात करूँ, स्विफ्ट में कोई ऐसा एक्स्ट्रा मुझे फीचर नहीं नज़र आता। बात करते हैं दोस्तों इंजन्स के नज़रिए में।
दोस्तों इंजन के मामले में अगर मैं बात करूँ तो Tata Punch में दिया गया है 1.2 लीटर का रेवेट्रॉल इंजन, जो कि थ्री सिलेंडर इंजन है। यह इंजन पावर जनरेट करता है 84 bhp का with torque of 113 Nm torque. गाड़ी में फाइव स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन आता है। वहीं मैं बात करूं अगर स्विफ्ट की तो Swift में आता है 1.2 लीटर का K series dual jet engine. यह फोर सिलेंडर, ये एक फोर सिलेंडर इंजन है जो कि पावर जनरेट करता है 88 bhp का with torque of 113 Nm torque, 5 speed का मैनुअल ट्रांसमिशन देखने को मिल जाता है। दोस्तों अगर मैं यहाँ पे इंजन्स की बात कर रहा हूँ तो यहाँ पर रिफाइंड इंजन किसका है तो नो डाउट इस मामले में स्विफ्ट आगे निकल जाती है। पावर किसका ज़्यादा है तो दोस्तों उस मामले में भी चार बी एच पी आपको एक्स्ट्रा पावर स्विफ्ट में देखने को मिलती है। तो इंजन के हिसाब से किसका इंजन ज़्यादा बेहतर है तो वह है स्विफ्ट। ओवरऑल दोनों का इंजन मैं कहता हूँ बहुत अच्छा है, लेकिन अगर कंपेयर करते हैं तो स्विफ्ट आगे निकल रहा है। माइलेजेस की बात करता हूं तो दोस्तों ये मैं आपको ए आर आई वैल्यू पे माइलेज बता रहा हूँ। ए आर आई के अनुसार Tata Punch में मिला है करीबन 19.17 के एम पी एल का माइलेज और जो स्विफ्ट है इसको मिला है 23.2 के एम पी एल का माइलेज। तो माइलेज के मामले में जो स्विफ्ट है ये भी यहाँ पर आगे निकल रही है। फ्यूल टैंक्स की बात करूं तो Tata Punch में दिया गया है 40 लीटर्स का फ्यूल टैंक और वहीं स्विफ्ट में दिया गया है 37 लीटर्स का फ्यूल टैंक। तो यहाँ पे दो फैक्टर्स आपको क्लियर हो चुके होंगे, जो इंजन है और जो माइलेज है। इस मामले में स्विफ्ट आगे निकल रही है। इंफोटेनमेंट्स की बात की जाए तो सो Tata Punch में आपको यहाँ पर एम पी थ्री सिस्टम देखने को मिलता है, जो कि चार स्पीकर के साथ आती है इसके एडवेंचर वेरिएंट में। और ये 3.5 इंचेस का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम ना होकर एक छोटा सा आप देख पा रहे हो डिस्प्ले पे कुछ इस प्रकार से नजर आता है। स्विफ्ट की बात करूँ दोस्तों, स्विफ्ट में आपको यहाँ पर एम पी थ्री सिस्टम यहाँ भी देखने को मिलता है और चार स्पीकर आ जाते हैं। ब्लूटूथ कनेक्टिविटी दोनों में दिया गया है। इंटीरियर डिज़ाइन किसका ज़्यादा आपको अच्छा लगता है कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। टायर साइजेस की बात करूं तो Tata Punch में दोस्तों आपको आर सिक्सटीन के टायर साइज़ देखने को मिलते हैं और स्विफ्ट में आर फोर्टीन का टायर साइज़ देखने को मिलता है। गाड़ी के अंदर आपको दोनों ही गाड़ियों में power steering, power window front and rear, power boot, seat lumbar support, tail gate ajar and keyless entry दोनों गाड़ियों में देखने को मिल जाता है। दोस्तों बात करेंगे सबसे ज़रूरी चीज़ जो होती है सुरक्षा। अगर गाड़ी ले रहे हो, हाईवेज पे चलाना है, परिवार को लेकर चलाना है, तो भाई सुरक्षा तो आपको चाहिए ना। अब देखो दोस्तों, Tata Punch को सेफ्टी स्कोर में मिले हैं फाइव स्टार की सेफ्टी रेटिंग और ये काफ़ी गजब का है। ग्लोबल एनकैप पे इसे भेजा गया था, फाइव स्टार का सेफ्टी रेटिंग मिला है। जबकि मैं स्विफ्ट की बात करूं तो अभी जो लेटेस्ट वेरिएंट जो स्विफ्ट भारतीय मार्केट में बनती है, इस गाड़ी को दोस्तों मिले हैं जीरो स्टार की सेफ्टी रेटिंग, जो कि बहुत ज़्यादा दुखद बात है। मतलब कि इस गाड़ी में सब कुछ अच्छा है मैं कहता हूँ स्विफ्ट में, लेकिन जब आपकी गाड़ी में उतनी सेफ्टी दी ही नहीं जा रही है तो मतलब उस पावर फीचर परफॉर्मेंस को लेके क्या करेंगे जब हम सेफ ही नहीं है इस गाड़ी में। ओवरऑल सेफ्टी सबका अलग अलग मैटर करता है, किसी के लिए सेफ्टी ज़्यादा मायने रखता है, किसी के लिए नहीं रखता है।
आपके हिसाब से क्या लगता है आपको, ज़रूर लिखिए comment बॉक्स में। बाकी जो बेसिक फीचर होते हैं ना, A B S, E B D, central locking, power door lock, child safety lock, दो airbag, side and front impact boom, engine immobiliser, crash sensors and speed sensing lock, ये बेसिक फीचर दोनों में देखने को मिलते हैं। जो टाटा पंच के अंदर आपको एक एक्स्ट्रा फीचर देखने को मिलता है वो है I A C plus I S S control system. ये जो दोस्तों फीचर है यहाँ पर सेफ्टी को बढ़ा सकती है। साथ ही साथ ब्रेक अवे कंट्रोल एक नया फीचर टाटा वालों ने लाया है, गाड़ी लहराती नहीं है जिसकी वजह से। तो हाँ, कुछ स्टेबिलिटी में काम किया गया है, सेफ्टी के मामले में स्टेबल वगैरह सेफ्टी के मामले में तो टाटा पंच बेहतर मुझे लग रही है। अब दोस्तों जानते हैं दोनों गाड़ियों का ऑन रोड प्राइस, फिर जानते हैं कंक्लूजन। दोस्तों जो on road price Tata Punch Adventure के लिए लगती है वो है seven lakh thirty six thousand rupees approximately. वहीं Maruti Suzuki Swift की जाती है seven lakh sixty three thousand rupees approximately. तो यहाँ पे करीबन ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ के आसपास दोनों ही गाड़ियों का डिफरेंस है। तो आइए बात करेंगे कंक्लूज़न की, जहाँ पर मैं आपको बता दूंगा कौन सी गाड़ी लेने के लिए होगी सही। दोस्तों अगर आपके लिए आपके परिवार की सुरक्षा सबसे पहले मायने रखती है तो उस मामले में टाटा पंच ज़्यादा बेहतर है। अगर आपको गाड़ी के अंदर ज़्यादा स्पेस चाहिए तो उस मामले में भी टाटा पंच ज़्यादा बेहतर आती है। अगर आपको गांव वगैरह में रास्ते चलाने हैं, आपके तरफ रास्ते बहुत ज़्यादा ख़राब है, ऊबड़ खाबड़, तो यहाँ पे 187 एम एम का जो ग्राउंड क्लियरेंस टाटा पंच में मिल रहा है वो काफ़ी इम्प्रेसिव है। ओवरऑल टाटा पंच का लुक है वो काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस करता है पहली नज़र में। अब मैं बात करता हूँ कंक्लूज़न के नज़रिए से स्विफ्ट में। स्विफ्ट में दोस्तों जो पहला चीज़ मुझे बहुत बेहतरीन लगता है वो है दोस्तों इसका फोर सिलेंडर का इंजन का होना, जिसके वजह से जो इंजन नॉइस है वो काफ़ी ज़्यादा मिनिमाइज़ हो जाती है और ये इंजन बहुत ही ज़्यादा रिफाइंड होती है, मतलब ज़्यादा नॉइस नहीं करती और हायर स्पीड पे भी अच्छे से पावर बना सकती है। पहली चीज़ स्विफ्ट में आपको अच्छी लगेगी। दूसरी चीज़ क्या है, अगर आप माइलेज मशीन खरीदना चाह रहे हैं तो मारुति सुजुकी की गाड़ियाँ बहुत अच्छी माइलेज निकालती हैं, तो माइलेज के भी नज़रिए में जो स्विफ्ट है ये आपको ज़्यादा अच्छा माइलेज देती है। ओवरऑल सेफ्टी के नज़रिए में दोस्तों आपने इस सेफ्टी स्कोर देख ही लिया है तो भाई कोई बता सकता है। ओवरऑल ये था दोस्तों हमारा कंक्लूजन। आपके हिसाब से क्या आपको सही लग रहा है, क्या आप एक सेफ्टी गाड़ी को ज़्यादा प्रेफर करेंगे या फिर एक रिफाइंड इंजन के साथ हाई माइलेज वाली गाड़ी लेना चाहेंगे? अपना राय comment बॉक्स में ज़रूर दें और भी ऐसे वीडियोस को देखने के लिए सब्सक्राइब करिएगा हमारा चैनल Auto Compare को। मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.